जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे बुंदेसलीगा के अगले मैच की, जो कि खेला जाएगा RB Leipzig और बायर्न म्यूनिचन के बीच में। दोस्तों, इस मैच की बात की जाए तो ये दोनों टीमें बहुत ही बेहतरीन Team है। बायर्न म्यूनिक तो लीग की क्या मतलब ये तो वर्ल्ड की one of the best clubs में से आते हैं। इस वक्त इनकी पोजीशन वन है लीग के अंदर, और RB Leipzig की बात करें तो ये नंबर थ्री पोजीशन पे हैं। एक बार स्टैंडिंग्स देख लेते हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों, बुंदेसलीगा जो है वर्ल्ड कप ब्रेक के बाद आज स्टार्ट हो रहा है, तो बेसिकली ये पहला मैच है, तो हमें कोई रिसेंट मैचेस नहीं मिलेंगे प्लेयर्स के जिनके रिकॉर्ड के हिसाब से हम आ, उनके परफॉर्मेंस के बारे में पता लगा सकें। तो ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूं। और पोजीशन आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, बायर्न म्यूनिक नंबर वन पोजीशन पे है, पंद्रह मैचेस खेले हैं, दस विन किए हैं, चार ड्रॉ हैं और एक लॉस है। पंद्रह में इन्होंने फोर्टी नाइन गोल मारे हैं, that is outstanding. ये क्लियरली शो करता है कि ये लोग बहुत ज़्यादा गोल मारते हैं और बहुत ज़्यादा अटैकिंग Team है। और पंद्रह में इन्होंने तेरह गोल कंसीड किए हैं, which is not good for a team like Bayern Munich, because इनका डिफेंसिव रिकॉर्ड थोड़ा और बेटर होना चाहिए था, but because they attack so much तो इनका डिफेंस थोड़ा कई बार मात खा जाता है। तो नंबर टू पे फ्राइबर्ग हैं और नंबर थ्री पे है RB Leipzig. पंद्रह में से आठ मैच जीते हैं, चार ड्रॉ हैं और तीन लॉसेज हैं। पंद्रह में इन्होंने तीस गोल मारे हैं, that is good. और पंद्रह में इन्होंने इक्कीस गोल खाए हैं, that means defence थोड़ा इनका ज़्यादा इनका वीक पॉइंट है, ठीक है। तो होम और अवे फॉर्म भी देख लेते हैं। ये मैच RB Leipzig के घर पे खेला जाएगा, तो इन्होंने अभी तक एक भी मैच नहीं हारा है अपने घर पे। सात में से छः मैच जीते हैं, एक ड्रॉ है, सात में उन्नीस गोल मारे हैं और सिर्फ पाँच गोल कंसीड किए हैं। वहीं बायर्न म्यूनिक की अवे फॉर्म की बात की जाए तो ये नंबर वन पोजीशन पे है, आठ में इन्होंने पाँच मैचेस जीते हैं, दो ड्रॉ किए हैं और सिर्फ एक मैच हारा है। आठ में इन्होंने तेईस गोल मारे हैं और सिर्फ सात गोल कंसीड किए हैं। तो काफ़ी I think बढ़िया मैच देखने को मिलने वाला है हमें। दोनों ही टीमें काफ़ी अटैकिंग हैं, लेकिन बायर्न म्यूनिक की बात करें तो वो Team थोड़ी क्लास अपार्ट है, ठीक है। इनके पास जो अटैकर्स हैं वो वर्ल्ड के बेस्ट प्लेयर्स में से आते हैं। तो आइए इनकी लाइनअप्स देख लेते हैं। तो बायर्न म्यूनिक की बायर्न म्यूनिक की लाइनअप की बात की जाए तो स्ट्राइकर पोजीशन पे आपको दिखेंगे थॉमस म्यूलर, लेफ्ट विंग पे रहेंगे सर्ज गनाबरी, सेंट्रल अटैकिंग में रहेंगे जमाल मुजियाला और राइट विंग पे रहेंगे लिरॉय साने। दो डिफेंसिव मिडफील्डर रहेंगे लियोन गोरेट्स्का और जोशुआ किमिच। लेफ्ट बैक पे होंगे अल्फोंसो डेविस, दो सेंटर बैक होंगे डिलिज्ट ओपामेकानो और राइट पे होंगे पावर्ड और गोल कीपरिंग में रहेंगे उलरिच। तो अब इनके परफॉर्मेंसेस की बात की जाए तो आइए इन प्लेयर्स का परफॉर्मेंस देख लेते हैं एक बार। थॉमस म्यूलर की बात की जाए तो इस सीज़न आठ में से सात मैच स्टार्ट किए हैं, दो गोल मारे हैं, ठीक है, और शॉट ऑन टारगेट ठीक है और तीन असिस्ट भी किए हैं इन्होंने। चांस क्रिएशन अच्छा है इनका 1.9 और चांसेस भी काफ़ी क्रिएट करते हैं। तो देखिए, वैसे तो देखा जाए तो बायर्न म्यूनिख ओवरऑल ही बहुत ही अटैकिंग Team है, तो इनमें से आपको सात प्लेयर सेलेक्ट करना बड़ा ही मुश्किल होगा because इनके पास इतने अटैकिंग प्लेयर्स हैं जो कि सब केपेबल हैं गोल मारने में और चांस क्रिएट करने में, ठीक है। बट स्टिल हमें चॉइस करनी है तो हम करेंगे। अब देखिए थॉमस म्यूलर ने इस सीज़न सिर्फ आठ मैच खेले हैं जिसमें सात स्टार्ट किए हैं, दो गोल मारे हैं और तीन असिस्ट किए हैं। चांस क्रिएशन अच्छा खासा है, ठीक है। अब इनके लास्ट के तीन मैचेस देखें तो लास्ट मैच इन्होंने खेला था एक अक्टूबर को, ठीक है, जिसमें इन्होंने एक गोल मारा, एक असिस्ट किया, दो शॉट ऑन टारगेट थे, ठीक है। उससे पहले सत्रह सितंबर को खेला है इन्होंने, नब्बे मिनट खेल कर गए, इकतालीस पासेस, दो की पास, एक इंटरसेप्शन, ठीक है। तो काफ़ी अटैकिंग प्लेयर हैं, काफ़ी बढ़िया प्लेयर हैं, लेजेंड हैं ये बायर्न म्यूनिख के और जर्मन Team के भी। तो इनको अब देखते हैं इनको ड्रॉप कर सकते हैं या नहीं, because मुझे मैं तो इनको ड्रॉप नहीं करूँगा। मुझे काफ़ी प्लेयर भी काफ़ी अच्छे लगते हैं और अगर ये इस पोजीशन पे खेलेंगे तो इन्हें ड्रॉप नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो अभी के लिए हम इनको पिक करके चल रहे हैं। नेक्स्ट आपको दिखेंगे सर्ज गनाबरी जो कि खेलेंगे लेफ्ट विंग पे। इनकी बात की जाए तो ये बहुत ही अटैकिंग प्लेयर हैं, ठीक है। इनकी फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया है। पंद्रह में से दस मैच स्टार्ट किए हैं इन्होंने, आठ गोल मारे हैं और तीन असिस्ट किए हैं, ठीक है। चांस क्रिएशन भी ठीक है इनका, इनको मैं बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करूँगा। बहुत ही अटैकिंग प्लेयर हैं ये, ठीक है। और ये मिडफील्ड में दिए गए हैं I think, जी हाँ, 86 सिलेक्शन परसेंटेज है इनका, तो इनको ड्रॉप नहीं किया जा सकता बिल्कुल भी। नेक्स्ट आपको दिखेंगे सेंटर अटैकिंग मिडफील्ड में जमाल मुजियाला। इस प्लेयर की मैं क्या ही बात करूं, ये one of the biggest talents हैं इन द वर्ल्ड. कुछ सालों में आप इनका नाम बहुत ऊपर सुनेंगे, ऑलमोस्ट रोनाल्डो और मेसी की लाइन में। बहुत ही बढ़िया प्लेयर हैं ये, बहुत ही अटैकिंग हैं, बहुत ही क्रिएटिव हैं। नौ गोल मार चुके हैं इस सीज़न, छः असिस्ट किए हैं इन्होंने, चांस क्रिएट करते हैं, पासेस करते हैं, टैकल करते हैं, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर हैं अटैकिंग लिए। इनको ड्रॉप करने का तो सवाल ही नहीं उठता। इनफैक्ट ये तो मेरी Team के कैप्टन बनने लायक हैं, ठीक है। बाकी डिसाइड करेंगे बाद में हमें किसे कैप्टन बनाना है। सिलेक्शन परसेंटेज भी इनका काफ़ी हाई है, तो हम इनको ड्रॉप नहीं कर सकते। नेक्स्ट आपको दिखेंगे लीरॉय साने। लीरॉय साने की बात की जाए तो ये भी बहुत ही बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर हैं। पहले मैनचेस्टर सिटी से खेल चुके हैं ये। तेरह में इन्होंने आठ मैच स्टार्ट किए हैं, पाँच गोल किए हैं और तीन असिस्ट हैं। चांसेस भी अच्छे खासे क्रिएट करते हैं। बस थोड़ा इनके साथ प्रॉब्लम ये है कि कई बार ये कई बार तो ये बहुत ही अच्छा खेल जाते हैं, लेकिन कई बार ये पूरे गेम में कुछ नहीं करते हैं। बट राइट now क्योंकि इनका फॉर्म अच्छा है तो हम इनको ड्रॉप नहीं करेंगे, अपनी Team में ज़रूर लेंगे। इनफैक्ट ये भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी के अच्छे ऑप्शन हैं।
तो ये चार प्लेयर हमने सेलेक्ट कर लिए हैं। नेक्स्ट आपको दिखेंगे दो defensive midfielder, Leon Goretzka and Joshua Kimmich. Joshua Kimmich की बात की जाए तो one of the best players in German in Bayern Munich team, ठीक है, और जर्मनी के भी। ये बंदा टैकल करेगा, इंटरसेप्शन करेगा, पासेस करेगा, फ्री किक्स लेगा, ठीक है, ये सब कुछ करेगा और ये गोल भी मारता है। तो ये प्लेयर एक फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से one of the best players है, मतलब इसको आप आंख बंद करके अपनी Team में ले सकते हैं, ठीक है। तो वही हम भी करेंगे, हम आंख बंद करेंगे ना अपनी Team में लेंगे। सिलेक्शन परसेंटेज आप देख सकते हैं 92% है ऑलमोस्ट, ठीक है। गोरेट्स्का की बात करें तो ये प्लेयर बहुत ही बढ़िया है, ये बहुत खतरनाक रन्स लेता है, ये पूरी फील्ड पे आपको दिखेगा भागता हुआ, आपको डिफेंस में भी दिखेगा, आपको अटैक में भी दिखेगा, आपको मिडफील्ड में भी दिखेगा, ठीक है। लेकिन अब किसी न किसी को तो ड्रॉप करना ही पड़ेगा, तो हम इसी पे रिस्क लेंगे, ठीक है। लेकिन grand league में आप इसे ज़रूर ट्राई करें, गोल्स भी मारने में सक्षम है ये, बहुत ही बढ़िया प्लेयर लगता है मुझे, ठीक है। तो अब हमें दो डिफेंडर्स पिक करने हैं from Bayern Munich. Bayern Munich एक ऐसी Team है कि आप इनके साथ जनरली मैं तीन डिफेंडर मिनिमम लेके जाता हूँ, बट क्योंकि इनके पास इतने सारे अटैकिंग प्लेयर्स हैं इसलिए मैं अभी के लिए सिर्फ दो ही प्लेयर्स लूँगा from defence from Bayern Munich, और वो दो होंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, बेंजामिन पावर्ड। बेंजामिन पावर्ड की बात की जाए, तेरह में ग्यारह मैच स्टार्ट किए थे इन्होंने, एक गोल मारा है, साठ पासेज है, इंटरसेप्शन अच्छा है, टैकल काफ़ी अच्छा है। तो ये बंदा क्रिएटिवली भी बहुत अच्छा है, बट लास्ट के कुछ मैचेस इसने ज़्यादा रेगुलरली स्टार्ट नहीं किया है, बट स्टिल बहुत ही बढ़िया प्लेयर है। नेक्स्ट अल्फोंसो डेविस हैं लेफ्ट बैक पे, जिन्हें हमने वर्ल्ड कप में खेलते हुए देखा फ्रॉम यूएसए, बहुत ही बढ़िया प्लेयर है ये भी, चांसेस बनाता है। देखिए बारह के बारह मैच स्टार्ट किए हैं, एक असिस्ट किया है, चांस क्रिएशन अच्छा है, पासेस भी अच्छे खासे हैं और इंटरसेप्शन टैकल भी अच्छा है, ठीक है। वहीं उपमेकानो की बात करें तो ये प्लेयर भी डिफेंसिवली बहुत ही बढ़िया है, टैकल इंटरसेप्शन बहुत करता है ये, सेवेंटी थ्री पासेस हैं इसके, interception one point one, tackle two point seven. That means आप उपमेकानो, डेवीज और बेंजामिन पावर्ड में से कोई भी दो पिक कर सकते हैं। लिजिट अच्छे हैं, हेडर में अच्छे हैं, बट टैकल इंटरसेप्शन उतना नहीं करते ये, ठीक है। हेडर से गोल आने का चांस इनका भी रहता है हमेशा। तो मैं अल्फोंसो डेविस, उपमेकानो और पवार्ड में से कोई दो पिक करूँगा। अगर आपको लगता है कोई भी एक फॉरवर्ड, थॉमस म्यूलर या लीरॉय साने, ठीक है, कोई भी इन दोनों में से एक अगर आपको लगता है कि अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे या गोल नहीं मारेंगे या ज़्यादा कुछ परफॉर्म नहीं करेंगे, तो आप उनको ड्रॉप करके उपमेकानो को भी पिक कर सकते हैं। उससे आपके पास तीन डिफेंडर हो जाएंगे बायर्न म्यूनिख के। लेकिन अगर लेकिन अगर उस प्लेयर ने गोल मार दिया then आपका डिफेंडर लेना बेकार चला जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। मैं अभी के लिए पावर्ड और डेविस को अपनी Team में ले रहा हूँ क्योंकि ये विंगर्स हैं और चांसेस क्रिएट करते हैं, अटैक में जाते हैं और टैकल इंटरसेप्शन के पॉइंट्स भी देते हैं, ठीक है।
तो ये सात प्लेयर होंगे बायर्न म्यूनिक की Team से। अब हम बात कर लेते हैं RB Leipzig की। RB Leipzig की लाइनअप की बात की जाए तो स्ट्राइकर पोजीशन में देखेंगे आपको आंद्रे सिल्वा, लेफ्ट विंग पे रहेंगे एमिल फॉर्सबर्ग, सेंटर अटैकिंग में रहेंगे डैनी ऑल्मो, राइट विंग पे रहेंगे डोमिनिक सोस्लाई और दो डिफेंसिव मिडफील्डर होंगे श्लैगर एंड लेमर। लेफ्ट बैक पे होंगे मार्सेल हाल्स्टनबर्ग, दो सेंटर बैक ग्वार्डियोल एंड ऑर्बन और राइट बैक पे होंगे सिमाकन और गोलकीपर रहेंगे ब्लासविच। तो अब यहाँ से हमें चार प्लेयर्स पिक करने हैं, तो वो चार प्लेयर्स कौन से होंगे? तो देखिए गोलकीपर तो सीधे सीधे इन्हीं का हो जाता है, ठीक है, ब्लासविच को हम पिक कर लेते हैं। अब बचे तीन प्लेयर, तो वो तीन प्लेयर कौन से होंगे? अब मैं आपको बताऊं, ये Team भी कोई ख़राब Team नहीं है, बहुत अच्छी Team है, one of the best teams है in German Bundesliga, but still हमें तीन प्लेयर्स लेने हैं। अब वो तीन प्लेयर कौन से होंगे? या तो आप देखिए सोज़बुज़लाई को आप नहीं ड्रॉप कर सकते क्योंकि सारे सेट पीसेस यही लेंगे, सारे कॉर्नर्स, फ्री किक सब यही लेते हैं और बहुत ही क्रिएटिव प्लेयर हैं। तो सबसे पहले हम इनको अपनी Team में ले लेते हैं, सिलेक्शन परसेंटेज भी बहुत हाई है, ठीक है। अब डैनी ऑल्मो की बात की जाए तो बहुत ही बेहतरीन प्लेयर हैं, ठीक है। ये स्पेन से हमने इन्हें वर्ल्ड कप में खेलते हुए देखा था और क्या परफॉर्मेंस दिया था इन्होंने, और वैसे भी ये हमेशा बहुत अच्छा खेलते हैं। लेकिन क्योंकि हमने मिडफील्डर की कैपेसिटी को फुल कर दिया है, जो कि हम पाँच हैं, इसलिए हम मिडफील्डर तो अब कोई पिक नहीं कर पाएंगे। एम एल फॉर्सबर्ग की बात करें तो ये फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर है, बट अभी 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 हमें इन्हें ड्रॉप करना पड़ रहा है, ठीक है, क्योंकि हम मिडफील्डर पिक नहीं कर सकते। तो हमारे पास एक चॉइस बचती है, वो है आंद्रे सिल्वा, जो कि काफ़ी अच्छे फॉर्म में दिखे थे वर्ल्ड कप से पहले, ठीक है। तो मैं इनको पिक कर रहा हूँ। अब बचे एक प्लेयर, अब वो हमें एक डिफेंडर लेना है इनका। आप ऑर्बन को पिक कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छे हैं अटैकिंगली, हेडर से गोल मारते हैं, बढ़िया प्लेयर हैं, ठीक है। आप ग्वार्डियोल को भी पिक कर सकते हैं, वर्ल्ड कप में हमने देखा इन्होंने क्या डिफेंडर थे, I think world cup के one of the best defenders में से थे ये ग्वार्डियोल। बट मैं हूँ जो सिमिकान के लिए जा रहा हूँ, because सिमिकान जो है विंग पे खेलेंगे, चांसेस क्रिएट करेंगे, टैकल इंटरसेप्शन अच्छा करेंगे, तो इसलिए मैं इनको पिक कर रहा हूँ। आप चाहें तो ऑर्बन या ग्वार्डियोल में से किसी और को भी पिक कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अभी के लिए जो मेरी Team बनती है वो कुछ इस तरीके से है। अब कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो कैप्टन तो मेरे को कोई डाउट नहीं है, मैं मुजियाला को ही बनाने वाला हूँ, ठीक है। और वाइस कैप्टन मैं गनाबरी या लीरॉय साने में से किसी एक को बनाऊंगा, ठीक है। आपको जो भी लगता है गोल मारेगा आप उसको बना सकते हैं। मैं अभी के लिए गनाबरी को बना रहा हूँ क्योंकि मुझे इनकी फिनिशिंग अच्छी लगती है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमारी Team बनेगी। अब फाइनल जो है लाइनअप्स आने के बाद हम डिसाइड करेंगे हमें क्या चेंजेस करने हैं, उसके बारे में आपको टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर दिया जाएगा। और अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं और आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आपको बेल आइकन के पास सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई देगा, उसे प्रेस करें, then bell icon में जाके नोटिफिकेशंस को ऑल कर दो।
और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेने के लिए आप मोर को प्रेस करें। मोर को प्रेस करने के बाद आपको नीचे दिखाई देगा Join Our Official Telegram Channel, वहाँ मोर को फिर से प्रेस करें, आपको लिंक दिख जाएगा, उसके थ्रू आप हमारे चैनल से जुड़ जाएँ। सर्च करके ना जुड़ें, डिस्क्रिप्शन के लिंक के थ्रू ही जुड़ें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।